get a job as a fresher. तो एक एग्जांपल से समझते हैं। अपने पास एक बंदा है राहुल, जो अपनी बैचलर्स डिग्री कंप्लीट कर रहा है। वो ये सोच रहा है कि उसका फर्स्ट जॉब उसको कैसे मिलेगा, क्योंकि कैंपस इंटरव्यूज़ में तो दाल गलने वाली है नहीं। अभी तो इंजीनियरिंग के छः महीने भी बाकी है। तो अब राहुल के सामने क्या चैलेंजेस है, उसे ऐसा क्या प्रिपेयर करना है जिससे वो जल्दी से जल्दी अपना नया जॉब ढूंढ ले। ये चैलेंजेस लगभग सभी फ्रेशर्स के सामने हैं, क्योंकि कैंपस में या तो हम ग्रुप डिस्कशन से आउट हो जाते हैं या इंटरव्यू से आउट हो जाते हैं, या तो फिर किसी किसी कॉलेज में कैंपस आते ही नहीं है इंटरव्यूज़ के लिए। तो अब राहुल ने क्या किया, उसने समझ लिया कि उसको तीन चीज़ों में इम्प्रूवमेंट करना है। फर्स्ट है टेक्निकल, सेकंड है कल्चरल और थर्ड है पर्सनल। फ़िलहाल ज़्यादातर कंपनियां फ्रेशर्स को हायर ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि फ्रेशर्स का टेक्निकल नॉलेज थोड़ा कम होता है। उनको कल्चरल चीज़ें भी बहुत कम पता होती है कंपनी की, जैसे कि कौन सी प्रोसेस फॉलो होनी है, किस तरह से काम करना है, किस तरह से फॉर्मल्स पहन के जाना है, वगैरह वगैरह। और लास्ट में है पर्सनल। तो राहुल को पता है कि ज़्यादातर स्टूडेंट एक ही सवाल का जवाब नहीं दे पाते, वो है ब्रीफ मी अबाउट योरसेल्फ। तो हमें अपने खुद के बारे में दो तीन मिनट तक तो बताते आना चाहिए कि नहीं, वो भी इंग्लिश में। तो राहुल ने एक सीनियर बंदा पकड़ा जो कि चार पाँच साल से ऑलरेडी इंडस्ट्री में काम कर रहा है और उससे कंपनी की सारी कल्चरल चीज़ें कॉपी पेस्ट कर ली। तो अब उसको समझ गया कि I T I L, agile, scrum जैसी कुछ चीज़ें होती है और इसे एज अ प्रोसेस यूज़ करते हैं। और उसने ये भी समझ लिया कि टिकट्स क्या होता है, स्प्रिंट्स क्या होते हैं, स्टोरीज़ पे कैसे काम करते हैं, उसने ये भी फटाफट समझ लिया। तो अब उसको आइडिया आ गया कि कंपनी में कैसे काम करते हैं। नेक्स्ट है टेक्निकल। तो सिलेबस में तो सब कुछ होता है बट वो थोड़ा थोड़ा ही होता है। तो मेन चीज़ जो है वो है टेक्निकल स्किल्स। तो इसके लिए राहुल ने क्या किया, एक लिंक्डइन प्रोफाइल बनाया, उसने लोगों को फॉलो करना शुरू किया, लिंक्डइन पे ब्लॉग्स देखना शुरू किया, यूट्यूब वीडियोस देखना शुरू किया। उससे उसको एक नॉर्मल एक आइडिया आ गया कि इंडस्ट्री में लोग किस टेक्निकल स्किल के बारे में ज़्यादातर बात करते हैं या कौन से टूल के बारे में ज़्यादातर बातचीत हो रही है। फिर उसने कुछ एच आर्स को भी फॉलो किया, उनके जॉब डिस्क्रिप्शंस को पढ़ा। फिर उससे पता चला कि लोग जिसके बारे में बात कर रहे हैं उसी तरह की चीज़ें जो है जॉब डिस्क्रिप्शंस में भी लिखी हुई है। तो इस तरह से उसने अपना एक टेक्निकल स्टैक बनाया। अब टेक्निकल स्टैक बनाते टाइम एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, वो है कि सारे टूल्स जो है जो आपके टेक्निकल स्टैक्स में है वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करने चाहिए। वो ऐसे नहीं होने चाहिए कि एक टूल जो है वो किसी अलग टेक्निकल स्टैक से आता है और दूसरा किसी और से। जैसे आपने एनसिबल पढ़ा, विंडोज़ भी पढ़ा, लेकिन फिर आपको पता चला कि विंडोज़ पे एनसिबल की कमांड्स तो रन नहीं हो रही है, उसके लिए लिनक्स चाहिए, तो फिर बाद में आप लिनक्स पढ़ोगे तो उसमें टाइम की बर्बादी हो जाती है।
तो ये एक इस तरह का एक स्टैक जो है वो राहुल ने फटाफट बना लिया और उसके ऊपर प्रिपरेशन शुरू कर दी। लास्ट में है पर्सनल। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जब टेक्निकल क्वेश्चन पूछते हैं तो वो फटाफट इंग्लिश में बता देते हैं, लेकिन जब उनको पूछते हैं कि आपके कॉलेज के बारे में बताओ या आपके फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताओ या कोई भी फेवरेट मूवी के बारे में बताओ, तो उनको वो बताते नहीं आता है क्योंकि उनका प्रैक्टिस ही नहीं होता है। तो इसको ओवरकम करने के लिए आप पहले ही प्रिपेयर हो जाओ, किसी भी ऑब्जेक्ट के रिलेटेड बात करना शुरू करो, जैसे आपका फेवरेट एक्टर, आपका फेवरेट मूवी या आपकी फेवरेट व्हीकल। सो उस पर थोड़ी थोड़ी बातें करना आप शुरू करो ताकि आपका जो वोकेबुलरी है, स्पोकन इंग्लिश है, वो थोड़ा अच्छा होते जाए। और ये जो सवाल है ज़्यादातर मैनेजर्स पूछते हैं या एचआर पूछते हैं, just to test your communication skills. बस ये तीन चीज़ें राहुल ने फटाफट कर ली और उसको फटाफट जो है अपना जॉब मिल गया। और राहुल ने इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया है।